सर डिफरेंस भी देख लिया, सारी चीजें भी देख लिया। अब हम सबसे पहले बात करेंगे एसएलएम की। अभी तक एसएलएम की बात करेंगे पहले, फिर डब्ल्यूडीबी। एसएलएम के अंदर <coughs> पहला हमारा मेथड है दैट इज एसएलएम। अगर एसएलएम की हम बात करें तो एसएलएम के अंदर दो बातें होंगी। अगर आपको रेट ऑफ depreciation दे दे तो कैसे करेंगे और रेट ऑफ depreciation ना दे तो कैसे करेंगे। यानी सर एसएलएम के अंदर दो चीजें हैं। सर दो चीजें क्या है? When rate of depreciation not given, जब आपको रेट के depreciation का रेट ही ना दे तो कैसे निकाला जाए। दूसरा sir when rate of depreciation given, ये तो अभी निकाला ही है। When rate of depreciation given, sir ये तो निकाला ही है, इसमें तो दो राय कुछ भी नहीं है, ये तो सिंपल है। तो हमें सीखना होगा ये when rate of depreciation not given, तो हमारा depreciation होगा, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं depreciation को डीईपी, यानी depreciation एनुअल आएगा। क्या होगा सर depreciation? Depreciation होगा depreciation is equal to cost plus expense plus या एक्सपेंस के बाद minus scrap value divided by estimated useful life. ये हमारा depreciation का फॉर्मूला है। सर कॉस्ट का मतलब क्या है? Cost is equal to purchase price. Sir expense का मतलब क्या है? Expense is equal to installation, installation cost plus erection plus insurance plus carriage यानी किराया। सर टोटल कॉस्ट क्या होता है? टोटल कॉस्ट होता है परचेज, टोटल कॉस्ट होगा cost plus expense. Sir scrap क्या होगा? स्क्रैप वैल्यू, इसके कई सारे नाम हैं, एक है आपका सेल्वेज वैल्यू, एक है नाम आपका रिड्यूसिंग कॉस्ट वैल्यू या रेजिडुअल वैल्यू। इसका मतलब होता है assets value at the end of its life. Assets का वैल्यू उसके लाइफ एंड होने के बाद। सर कई बार पूछ लिया जाता है रेट ऑफ depreciation निकाल के बताओ, तो सर रेट ऑफ depreciation कैसा निकाला जाएगा? Rate of depreciation is equal to total is equal to annual depreciation divided by total cost into में हंड्रेड। ये फॉर्मूला है रेट ऑफ depreciation निकालने का। तो आपसे दोनों चीजें पूछा भी जा सकता है। चलिए ठीक है, इस पे एक एग्जांपल ले लेते हैं, फिर बुक वाला क्वेश्चन लेंगे। इस पे एक एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे मान लो मैंने अपना एसी परचेज किया रुपीस फोर्टी फाइव थाउजेंड और इसमें इंस्टॉलेशन करवाना पड़ा फाइव थाउजेंड और मैंने इंश्योरेंस भी करवा लिया फाइव थाउजेंड और इसको लास्ट में बेचेंगे तो स्क्रैप मिल जाएगा इसका फाइव थाउजेंड और मेरा लाइफ जो एसी का रहेगा वो दैट इज टेन ईयर, दस साल। ये सवाल है, ठीक है। आपको क्या निकालना है सर? depreciation और रेट ऑफ depreciation. तो सर depreciation का फॉर्मूला लगा के फटाफट निकाल लो। क्या होगा? Depreciation is equal to cost कितना है पैंतालीस हजार प्लस एक्सपेंस दोनों एड ऑन हो जाएगा दस हजार माइनस स्क्रैप पांच हजार divided by ten, that is पांच हजार रुपए आएगा एनुअल डेप्रिसिएशन। अगर मैं रेट निकालूं तो रेट ये रहा सर पांच हजार डिवाइडेड बाय टोटल कॉस्ट, तो टोटल कॉस्ट कितना है इनटू में हंड्रेड। मैंने थोड़ा फास्ट करवाया है क्योंकि आप ऑलरेडी इलेवेंथ क्लास में सीख चुके हो ये चीजें, बस मैं रिमाइंड करा रहा हूं आपको। ये रेट का डेप्रिसिएशन आ गया नाइन पॉइंट वन आ गया, पचपन हजार इनटू में हंड्रेड, नाइन पॉइंट जीरो नाइन। ये लीजिए, बताइए कोई डाउट? किसी बच्चे को कोई डाउट? जितने बच्चे लाइव में देख रहे हैं किसी बच्चे को कोई डाउट? बुक का नाम जे आर मोंगा है। बहुत सारे बच्चों को क्लास कैसे लेना है आपको नहीं पता होता कई बार, तो कंटेंट में जाके, कंटेंट में जाने के बाद आपको फोल्डर मिलेगा, उस फोल्डर के अंदर जाके आप उस वीडियो को और साथ के साथ जितने भी ये क्लासेस के नोट्स हैं ये सारा उसी फोल्डर में आपको मिल जाता है। किताब वगैरह सब कुछ बताया हुआ है कि कौन सा लेना है आपको, कोई डाउट नहीं है, सभी को क्लियर है ये। तो चलिए एक सवाल देख लेते हैं हम। सवाल हमारे पास दे रखा है, जर्नल एंट्री बोला गया है and open necessary account ledger same period के लिए and the account and इकतीस मार्च एवरी ईयर। <clears throat> तो हम इसमें सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन की बात करने वाले हैं मेनली। जर्नल एंट्री हम बाद में करेंगे इसकी, पहले हम कैलकुलेशन और कितने साल के लिए बोला गया, return out and useful life five. तो चलिए चलिए सर, पहले हम इसका डेप्रिसिएशन वैल्यू निकाल लें और बड़ा कर दें इसको। क्या कहता है क्वेश्चन में कि आपके बुक का है, Solomon purchase a machine rupees एक जनवरी 2016 में एक लाख रुपए का। तो एक जनवरी, एक जनवरी 2016 में कितने का खरीदा? एक लाख का खरीदा है। Its estimated useful life five year and sir life पांच साल and scrap value ten thousand, scrap value ten thousand. Decide return of depreciation under straight line method, pass necessary journal. तो जर्नल अभी नहीं करेंगे हम, मैं बता दूंगा वैसे। फाइव ईयर के लिए नेसेसरी अकाउंट बनाने हैं तो पांच साल के अकाउंट बना लेंगे, और अकाउंट जो क्लोज होता है हर साल इकतीस मार्च को होता है। तो एनुअल जो डेप्रीशिएशन निकलेगा दैट इज डेप्रीशिएशन क्या आएगा वो बता दें पहले। डेप्रीशिएशन आएगा एक लाख माइनस दस हजार, अभी फॉर्मूला लिखा था, डिवाइडेड बाय फाइव, तो आ गया नब्बे हजार डिवाइडेड बाय पांच, यानी सर अठारह हजार रुपए। एक साल का depreciation है, याद रखिएगा। तो चलिए सर depreciation कब लगेगा सर? इकतीस तीन दो हजार सोलह। कितने महीने का लगेगा? तीन महीने का लगेगा। तो सर अठारह हजार का अगर हम तीन महीने का निकालें तो कैसे निकालोगे? थ्री बाय ट्वेल्व, और थ्री बाय ट्वेल्व कितना आता है हमारा? चार पैंतालीस सौ रुपए। कितने आ गए? पैंतालीस सौ। तो पहले साल depreciation लगेगा forty five hundred. Sir balance कितना आया? Nine five nine five five double zero. एक साल कंप्लीट। इसके बाद एक क्या डेट आएगा? एक चार दो हजार सोलह, फिर से इकतीस तीन दो हजार सत्रह। अब depreciation कितना लगेगा? अब तो पूरा ही लगना है पूरे साल का, that is eighteen thousand, eighteen thousand, that is seventy five, seven five hundred. अब आएगा एक चार दो हजार सत्रह, दो साल हो गए, पांच साल तक करना है ये काम। इकतीस तीन दो हजार अठारह, फिर से अठारह हजार लग जाएगा। तो ये आ गया हमारा फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड। लो जी तीन साल हो गए, एक चार दो हजार अठारह, फिर लगेगा इकतीस तीन दो हजार उन्नीस, फिर से लगने वाला है अठारह हजार, फोर्टी वन फाइव हंड्रेड। लो जी चार साल हो गए, एक चार दो हजार उन्नीस, लास्ट लगना है इकतीस तीन दो हजार बीस, फिर से लग गया हमारा अठारह हजार, तो तेईस हजार पांच सौ। ये बच गया हमारा लास्ट बैलेंस। अब इसी को हमें लेजर में पुट करना है, तो लेजर देखिए कैसे बनेगा। लेजर देखिए, चलिए ये बन गया हमारा लेजर।
दैट इज क्या था हमारे पास, मशीन, तो ऊपर लिखना है मशीनरी अकाउंट, पहले date, particular, amount, date, particular, amount, इस साइड डेबिट और इस साइड क्रेडिट, ठीक है, इस साइड डेबिट और इस साइड क्रेडिट। चलिए सर अब इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। देखो हमारा मशीनरी यानी ये कौन सा अकाउंट है हमारा, एसेट्स का अकाउंट है एक तरीके से। किसका अकाउंट है, एसेट्स। तो हमेशा याद रखना एसेट्स ना डेबिट साइड से हमेशा क्या होता है, प्लस होता है, और क्रेडिट साइड से क्या होता है, हमेशा माइनस। तो यहाँ पे क्रेडिट साइड से माइनस होगा और डेबिट साइड से प्लस होगा। याद रखना है प्लस होने का क्या कारण है, यानी कब कब हमारा डेबिट होगा। एक रीजन है जब हम क्या करेंगे सर, परचेज करेंगे तो हमारा एसेट्स बढ़ जाएगा। दूसरा रीजन क्या है सर, दूसरा जब हमें क्या होगा सर, प्रॉफिट होगा तो बढ़ेगा। सर बाय यानी क्रेडिट में लिखने के क्या कारण है, नंबर वन अगर आप डेप्रीशिएशन लगाओगे तो कम होगा। नंबर दो और अगर लॉस हो जाता है तो कम होगा। नंबर तीन अगर आपने बैंक से बेच दिया है यानी सेल कर दिया है तो। ये तीन कारण घटने के हैं और दो कारण बढ़ने के हैं इसमें, ठीक है। तो चलिए पोस्टिंग करते हैं, कैसे करेंगे। तो हमने मशीनरी को खरीदा एक जनवरी, एक जनवरी दो हजार सोलह, एक जनवरी दो हजार सोलह। वर्ड जो लिखना है लिखना है टू बैंक। क्या लिखना है सर, टू बैंक। कितने का खरीदा, एक लाख। अब इकतीस तीन दो हजार सोलह बाय साइड में लगाओगे आप क्या सर, डेप्रीशिएशन। और सर डेप्रीशिएशन कितना लग रहा है पहले साल में, पैंतालीस सौ, पहले साल में पैंतालीस सौ, फर्स्ट ईयर कंप्लीटेड। इसके बाद टोटल करेंगे वन लाख, वन लाख बाय बैलेंस। बहुत बच्चे साइंस के भी होते हैं, उनको बेसिक क्लास देखनी होगी। तो अगर मैं बात करूं तो कैसे आया, एक लाख में से पैंतालीस सौ माइनस कर देंगे तो इकतीस तीन सोलह में कितने बचेंगे सर, nine five five double zero. चलिए सर अब डेट आ जाएगा क्या, एक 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 चार सोलह। फिर से क्या आएगा, टू बैलेंस Balance BD, that is BD में क्या आएगा हमारा 95500, ठीक है। फिर depreciation लगेगा कब, 31/3, अब 17 आ जाएगा। बाय depreciation कितना लगना है सर depreciation, अब 18,000 लगेगा। लीजिए सर 2 साल हो गए, 95500, इसके बाद 95500, अब आएगा बाय साइड में बैलेंस सीडी, अब आएगा 77500, कब आ गया 31/3/17। आपको डेट का ध्यान लिखना है, अगर आपने डेट गलत डाला, फॉर्मेट गलत किया तो आपके मार्क्स बहुत ज्यादा कटेंगे, कम नहीं बहुत ज्यादा, तो इस बात का ध्यान रखना है। 1/4/17 टू बैलेंस बीडी, सर कितना आएगा 77,500। इसके बाद 31/3/18 बाय depreciation, सर क्या आएगा depreciation अगेन, 3 साल हो गए, ये आ गया हमारा 77,500, 77,500, अगेन आएगा बाय बैलेंस सीडी, अब आएगा 59,500, 31/3/18, अब आ जाएगा 1/4/18 to balance BD seven fifty nine, कितने साल हो गए, 1 2 3 साल हो गए, फिफ्टी नाइन, सॉरी फाइव हंड्रेड, इकतीस तीन उन्नीस बाय depreciation, फिर आएगा 18, उसके बाद 500, 59, 500, अब आएगा बाय बैलेंस सीडी 31/3/19, कितने आ जाएंगे हमारे 41,500। ये तो समझो प्रैक्टिस हो रही है कि अकाउंट में कैसे सीडी और बीडी बनाया जाए। 1/4/19 to balance BD, that is हमारा 41,500, 31/3/20 by balance by depreciation sir 18,000, और लास्ट में बैलेंस बच जाएगा हमारे पास।
सर इकतालीस हजार पाँच सौ, इकतालीस हजार पाँच सौ और by balance CD that is आपके पास निकल के आया तेईस हजार पाँच सौ और इकतीस तीन बीस। तो ये लो, हमने लेजर में क्या करा, पोस्टिंग कर दिया। हमारे सवाल जो होंगे वो एक मशीनरी नहीं होगा, कई बार हम एक से ज्यादा मशीनरी की भी बात करेंगे। मशीनरी को बेचा भी जाएगा, खरीदा भी जाएगा, लॉस भी होगा, इस तरीके का। तो पहले फटाफट आप यहां तक नोट करिए स्टार्टिंग से। हाँ तो स्क्रैप वैल्यू है तो वो तो जब लास्ट साल, कब सा, कितने साल बाद, पांच, हमने पांच का ही बनाया है। ओके, तो यहां पे क्या काम करना है, पांच साल डेप्रीसिएशन लग गया, उसके बाद इसको बेच दो उठा के, एक पॉइंट रह गया था, चलो कर देते हैं। इसके बाद इसको कर दो सोल्ड, और सोल्ड करोगे कितने में सर, स्क्रैप कितने, दस में। अब देखो थोड़ा चेंज हो जाएगा, ध्यान देना, तेरह हजार पांच सौ। तो चलिए यहां पे नेक्स्ट ईयर पास हो जाएगा। इस साल भी बेच सकते हैं और चाहो तो अगले साल भी ले जाओ, अगले साल ले जाएं, चलो। हालांकि इसने पांच साल बोला है, हमने कर दिया। अगर हम इसको अगले साल ले जाएं तो कुछ भी चेंज नहीं है। एक चार दो हजार बीस टू बैलेंस बीडी कितने का, तेईस हजार पांच सौ। अब यहां पे एक चार बीस में ही बाय क्या कर दोगे, बैंक से आपने सोल्ड कर देना है, बेच दिया, कितने का बेच दिया, दस हजार। और एक चार बीस में ही आपको बाय प्रॉफिट एंड लॉस से सर लॉस हो गया कितने का, सर लॉस हो गया तेरह हजार पांच सौ, और ये भी बन गया तेईस पांच सौ, और दोनों साइड क्या आ जाएगा हमारा तेईस पांच सौ। ठीक है, ये चाहे तो हम ऊपर वाले कॉलम में भी कर सकते हैं, लेकिन कोई बात नहीं। ठीक है, क्लियर है। मैंने देखा नहीं था पांच साल, मुझे लगा दस का होगा, मैंने इसलिए पांच के बाद बाकी ऐसे दे रखा होगा, तो ये करना होगा। सर एंट्री जेएफ का कॉलम नहीं बनाना, नहीं इसमें जेएल जेएलएफ का कॉलम बनाने की कोई आवश्यकता नहीं। Please explain the date concept. Date क्या होता है हमारा, हाउ फोर्टी फाइव हंड्रेड, ये रहा आपके पास हाउ फोर्टी फाइव हंड्रेड, क्योंकि ये थ्री मंथ का लगा है पहले, यहां से यहां तक मंथ देखोगे तो तीन महीने हैं, तो तीन महीने का फोर्टी फाइव हंड्रेड निकल के आ गया है। पहले एक बार नोट कर लीजिए, फिर आगे चलते हैं।
जिसका जो डाउट है वो पूछते भी जाइएगा। क्वेश्चन नंबर टू देखिए आप, कर लेंगे उसको दोबारा कर लेंगे। जिन बच्चों का इन्वेंट्री का एक इन्वेंट्री डाउट सेशन रख के उसको कर लेंगे हम। देखिए सर क्वेश्चन नंबर टू मैं आपको होमवर्क में देने वाला हूं। क्या कहता है क्वेश्चन में, एक मशीनरी खरीदा गया अप्रैल उन्नीस में पंद्रह हजार रुपए का, जिसका कॉस्ट इंस्टॉलेशन लगा था एक हजार और एक्सपेक्टेड स्क्रैप वैल्यू दे रखा है आपको एंड ऑफ द, कहता है value at the end of the work दो हजार एंड इसका लाइफ भी दे रखा है आपको, कितने दे रखा है life, working life will be दो हजार, लाइफ दिया ही नहीं। चलो मशीन अकाउंट फर्स्ट टू ईयर, दो साल बनाना है, डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड और एसएलएम, और यहां पे रेट दे दिया। जब आपको रेट दे दिया ना तो स्क्रैप वैल्यू और आपको और अदर पॉइंट्स लाइफ का कोई काम नहीं है, रेट दे दिया। इसी को आपको क्वेश्चन को एक बार एसएलएम से दो सालों के लिए करना है, एक बार डब्ल्यूडीवी से दो सालों के लिए करना है। सिंपल सा रहेगा आपका, पंद्रह हजार रुपए का मशीनरी, एक हजार रुपए इंस्टॉलेशन कॉस्ट हो जाएगा कितने का आपका ये सोलह, और दस परसेंट के रेट से depreciation लगाओगे सोलह सौ, तो पहले साल बचेगा चौदह हजार चार सौ, फिर लगा दोगे आप सोलह सौ, जो बचेगा बच जाएगा। लेकिन डब्ल्यूडीवी में क्या करोगे आप सर, सोलह हजार पहले साल लगेगा सोलह सौ, चौदह हजार चार सौ और फिर लगेगा चौदह सौ चालीस, और जो बैलेंस बचेगा बच जाएगा डब्ल्यूडीवी। बस इसको अकाउंट के अंदर आपको क्या करना है, प्लॉट करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन रहेगा आपका होमवर्क में।
नहीं, सिर्फ अकाउंट आएगा, जर्नल नहीं आता, फिर भी हम एक कर लेंगे जर्नल ना। इन्वेंट्री का लास्ट में बिल्कुल अलग से क्लास लेके ना एक बार सभी का डाउट लेना है, ले लेंगे।